हे हेलो दोस्तों, I hope आप लोगों ने आंसर कीज जो है SSC CHSL का वो चेक कर लिया है। और ये वीडियो बनाने का मेन मोटिव है कि काफ़ी बच्चे हैं जिनको, जिन्होंने आंसर की चेक किया था तो उनके नंबर ठीक ठाक बन रहे थे, 140, 130, 150। लेकिन फिर आरबी ने जो हम उनका जो कट ऑफ एनालिसिस है वो उन्होंने बताया, जिसमें बेसिकली उन्होंने बताया है कि अनरिजर्व के लिए 161 प्लस है, ओबीसी के लिए 157 प्लस है, ईडब्ल्यूएस के लिए 154, एससी के लिए 140 और एसटी के लिए 127 प्लस। ओके, तो एक्चुअली उनके अकॉर्डिंग चलें तो कट ऑफ बहुत हाई है और कट ऑफ हाई जाएगा ही, क्योंकि मैं भी बहुत बच्चों से मिला हूं जिन्होंने अपने मार्क्स बताए हैं। हमारे भी ग्रुप में काफी बच्चे हैं जिनके 140, 50, 60, 70 आए हैं, तो that means कि नंबर्स बहुत आए हैं लोगों के, तो कट ऑफ हाई रहने के चांसेस है। तो अब वो बच्चे बड़े कंफ्यूज में हैं जो 140, 45, 50 वाले हैं कि सर क्या करें, मेंस की तैयारी करें या सीजीएल की करें। मैंने आपको एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता ही दिया, अनरिजर्व 161 प्लस, ये मेरा एनालिसिस नहीं है, ओके, ये आरबी जो चैनल है उन्होंने एनालिसिस किया, वही करते हैं, ओके, क्योंकि उनके पास डेटा बहुत होता है तो ये वो चीज मतलब कट ऑफ वगैरह वो ज्यादा अच्छे से बता पाते हैं और हर बार ऑलमोस्ट एक्यूरेट होता है, ऑलमोस्ट मतलब थोड़ा बहुत एरर हर जगह होता है। लेकिन आप ये मान के चलो कि अगर उन्होंने 161 भी बोला है तो कम से कम होगा तो कितना होगा, 150 होगा। तो अगर आपके 150 55 से भी कम है, 150 से भी कम है, तो आपको मेंस की तैयारी ना करके ना सीजीएल पे आपको फोकस कर लेना चाहिए। जो भी सीजीएल का एग्जाम है आने वाले दिनों में उस पर फोकस करो। और जिन बच्चों के भी 160, 170 आ रहे हैं या 150 60 भी आ रहे हैं और या कम वाले भी जो सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए आपको पता ही है कि क्या करना है। आपने ऑलरेडी प्री में स्कोर किया है 170 प्लस, 160 प्लस, 150 प्लस, तो आपको मॉक्स पे ही ध्यान देना है। मैं कोई नया सोर्स नहीं बताऊंगा आपको, कुछ भी नए सोर्स पे मत जाओ, ठीक है, कोई नया कोर्स एनरोलमेंट की जरूरत नहीं है। हाँ, पर्टिकुलर अगर एक दो चैप्टर्स में दिक्कत है उसके लिए अगर आप किसी का मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके का कोर्स लेते हो तो ऑल एंड गुड है, लेकिन कंप्लीट सिलेबस प्लीज, अगर आप किसी से बाय करते भी हो तो कंप्लीट सिलेबस के लिए प्लीज कोई भी कोर्स मत लेना। जो आपके पास प्रीवियस ईयर्स की बुक है उन्हीं पे बेस्ड रहो, उन्हीं को बार बार प्रैक्टिस करो। बुक्स आपको पता ही है। मैथ्स के लिए मैं आपको किरण पब्लिकेशन रिकमेंड करता हूँ, जो चैप्टर वाइज बुक होती है उसको सॉल्व करो। अब अगेन हमारे पास इतना टाइम नहीं है मेंस में कि आप इसको बार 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 बहुत ज्यादा बार कर सकते हो। आपको क्या करना है, सेलेक्टेड क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है, सेम रीजनिंग में, सेम इंग्लिश में, सेम जीके में। और बाकी मैथ्स के लिए अभी जो हम लोगों का एक बैच आ रहा है, रिविजन बैच, जो बेसिकली फ्राइडे से स्टार्ट है, आप वो ज्वाइन कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें आपको कुछ पैसे नहीं देने हैं, ठीक है। आपके पास जो बुक है आप उसी से प्रैक्टिस कर लेना। आपको मैं जो क्लासेस की पीडीएफ्स होती है, क्लास की पीडीएफ वो मैं दूंगा, उसमें मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जितने भी टाइप्स वाइज आते हैं किसी भी चैप्टर में ना, वो आपको कवर कर दूं। ऑलमोस्ट 35 क्लासेस आने वाली है अगले डेढ़ महीने में वहां पे, तो अगर आपने वो 35 क्लासेस अच्छे से देख लिया ना तो आपको मैथ्स के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं है। और मैं फिर वही बोलूंगा कि मॉक्स पे ज्यादा डिपेंड रहो रेदर देन कि फॉलोइंग मल्टीपल्स बुक्स और स्ट्रेटेजी। आप अपने पे जो आपने किया है, जिसमें आपके 160 170 नंबर आए हैं, जहां से आप इतना नंबर लाए हो उसी पे डिपेंड रहो, कुछ नया करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नया करने की जरूरत नहीं है। और जिनके भी 130, 40, 50 आए हैं, बिल्कुल मत घबराओ, आपके बहुत अच्छे नंबर थे सीएचएसएल में। वैकेंसी बहुत कम है, 3700 वैकेंसी एक्चुअली में बहुत कम होता है। सीजीएल में अच्छी खासी वैकेंसी है, वहां फोकस करो अपने आप को, ठीक है। आने वाले दिनों में आपको पता ही हमारा रिवीजन बैच आ रहा है, उसको ज्वाइन करो, आपको ऑल अपने आप देखना तुम्हारे मार्क्स बढ़ेंगे। मैथ्स में दिक्कत है वो बढ़ेंगे, और मॉक्स पे ज्यादा से ज्यादा डिपेंड रहो, ठीक है। जिनके भी 130, 120, 110 प्लस आए हैं ना, आप रेस में हो, आप सीजीएल क्रैक कर सकते हो, ट्रस्ट मी, आप सीजीएल क्रैक कर सकते हो और अच्छे नंबर से अच्छी रैंक के साथ वो कर सकते हो। अगर आप 120 प्लस 110 प्लस ला रहे हो तो अभी आपके पास डेढ़ दो महीने हैं, अपना बेस्ट दो। और जो भी सीएचएसएल के मेंस वाले स्टूडेंट है, I would suggest you कि मॉक्स पे स्ट्रिक्ट रहना, अपने आप को एक बांध लो कि मुझे मॉक्स देने हैं as much as you can. अगर मान लो मेंस के मॉक कम मिले तो सेक्शनल मॉक दो, मैथ्स के, रीजनिंग के, इंग्लिश के, जीके के, बट कोई भी कोर्स बाय करके फिनिश मत करना, ठीक है। फिनिश इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि मान लो अगर आपको कोई चैप्टर में डाउट है तो आप सेलेक्टिव करो ना, आप सेलेक्टिव करो, क्यों आपको सारा चीज खत्म करना है, तो थोड़ा सेलेक्टिव रहोगे हो जाएगा। मैं आ, बहुत बच्चे पूछ रहे थे, मैं उनको बोल भी रहा था कि जो आप कर रहे हो आप उसी को करते रहो, आपको कुछ भी नया करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी नया करने की जरूरत नहीं। आपके काफी अच्छे नंबर आए हैं, आप सीजीएल भी निकालने वाले हो, आप सीएचएसएल भी निकालने वाले हो, आपके नंबर ही इतने अच्छे हैं। आपने बस क्या करना है, अपने मॉक्स को रेगुलर रखना है, करंट अफेयर्स को स्ट्रॉन्ग करना है, जीके को करंट को स्ट्रॉन्ग करना है, मैथ्स रीजनिंग आपकी अच्छी होगी, अगर नहीं है तो आप मेरे वीडियोस देख के कर सकते हो। तो जो कर रहे हो उसको कंटिन्यू रखो, मॉक्स रेगुलर देते रहो। मैं बार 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 वही कहता रहता हूँ, ठीक है। तो इस सेशन में इतना ही था। अगर सीएचएसएल मेन से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप पूछ लेना। और हमारा बैच फ्राइडे को स्टार्ट हो रहा है, क्या कैसे कब कब करेंगे उसके बारे में एक वीडियो मैं कल बता दूंगा, कल थोड़ा सा अच्छे से बता दूंगा कि, कि आपको बुक्स लेनी है। अगर कोई बच्चा नहीं लेना चाहे तो वो कैसे कर सकता है, किसी के पास ऑलरेडी बुक है वो नहीं खरीदना चाह रहा है, ठीक है, तो कैसे कर सकते हो, या आपने कहीं पेड कोर्स ले रखा है तो वहां से आप कैसे कर सकते हो, इन सब के बारे में हम कल बात करेंगे, ठीक है। तो चलो फिलहाल लग जाओ अपने मेंस की तैयारी में या प्री की तैयारी में, ज्यादा अपने आप को ब्रेक देने की जरूरत नहीं है। Thank you so much.